आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा जो कि ब्लॉग टेम्पलेट हम लोगों ने फेच करी है अपने Sanity प्रोजेक्ट के डेटा को दिखाने के लिए, किस तरह से उसको हम लोग अपने नेक्स्ट जेएस प्रोजेक्ट में कॉन्फ़िगर करेंगे। मैं आप लोगों को पूरे जेएसएक्स में कन्वर्ट करके दिखाऊंगा जो उसकी HTML होगी उसको। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में, देखते हैं काम किस तरह से किया जाता है। Let's get started.
So guys, अब टाइम आ चुका है कि हम अपने इस Sanity ब्लॉग में ब्लॉग टेम्पलेट को लगाएं, यानी कि जिसको रीड करके यूज़र ब्लॉग्स को पढ़ सके। तो मैं यार्न डेव यहाँ पर स्टार्ट करूँगा ताकि मुझे लिंक दिखे, और आप लोग देख सकते हो हमारा ब्लॉग कुछ इस तरह से दिख रहा है। ये हमारा Sanity क्लाइंट को कनेक्ट कर रहा है और यहाँ पर हमारे सारे ब्लॉग्स हमको देखने को मिल रहे हैं, विच इज़ ग्रेट. ठीक है, अभी मैं यहाँ पर क्या करूँगा, सिर्फ तीन ब्लॉग्स दिखाऊंगा, और अगर कोई भी इंसान जाता है स्लैश ब्लॉग्स पर तो वो हमारे सारे ब्लॉग्स पढ़ पाएगा। ठीक है, तो इस तरह की कुछ फंक्शनैलिटी रखूँगा अभी मैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर आऊँगा अपने ब्लॉग्स डॉट जे एस में। उप्स, कोई एरर दिख रहा है मुझे, did you mean charset, तो यार इसको फिक्स करते हैं। कैरसेट यहाँ भी नहीं है, शायद ब्लॉग डॉट जे एस में है, आ, यहाँ पर भी नहीं है शायद। कौन से पेज पे यार, कौन से पेज पे है? तो यार ये बेसिकली ये कह रहा है कि यार आप यहाँ पर क्रॉस ओरिजिन यूज़ मत करो, क्रॉस कैपिटल ओरिजिन यूज़ करो। तो ये सारी चीज़ें हम लोग फिक्स कर लेंगे यार, मैं एक एक टेम्पलेट में देख लूँगा ये सारी चीज़ें कहाँ पर आ रहे हैं एरर। बट अभी के लिए मेरे जो ब्लॉग डॉट जे एस है, मेरी जो ब्लॉग डॉट जे एस है, कहाँ गए तुम, ये रहा। और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, सिंपली ये ब्लॉग डॉट जे एस नहीं, मुझे अपने नेक्स्ट जे एस का ब्लॉग डॉट जे एस चाहिए, ब्लॉक्स डॉट जे एस। इसमें मैं सिंपली क्या करूँगा, जो मेरे ब्लॉक्स होंगे उनको मैं स्लाइस करूँगा। इनफैक्ट ग्रॉक में ही मैं स्लाइस करूँगा। मैं यहाँ पे कहूँगा मुझे सिर्फ तीन चाहिए, ठीक है, सॉरी मुझे सिर्फ दो चाहिए, ठीक है, तो ज़ीरो से लेके टू तक। और अगर मैं कुछ इस तरह से करूँगा तो I hope कि मेरे पास जब मैं होम पर जाऊँगा तब मुझे यहाँ पर ब्लॉग्स सिर्फ तीन दिखेंगे, नहीं चार दिख रहे हैं। वाई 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 वाई, तो मुझे ये चीज़ index dot H T M L में करनी चाहिए थी, I am sorry, index dot H T M L में करनी है ये चीज़, मुझे ब्लॉग में नहीं करनी है। तो मैं यहाँ पर कंट्रोल सेट करूँगा, ठीक है, और इंडेक्स डॉट जे एस पे इस काम को करूँगा, और सर्वर साइड प्रॉप्स, और यहाँ पर मैं zero two zero dot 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 one, ठीक है, ज़ीरो से लेके वन तक। अभी मैं इसको अगर रिलोड करूँ दोबारा से तो यहाँ पर सिर्फ एक दिख रहा है, ठीक है। अगर मैं ज़ीरो टू थ्री करूँ तो शायद तीन दिखेंगे। इज़ इट, रिलोड कर रहा हूँ, हाँ तीन दिख रहे हैं, विच इज़ फाइन. अब हमें यहाँ पर क्या करना है, अब हमें बनाना है ब्लॉग पेज, ठीक है, क्योंकि हमारा जो ब्लॉग पेज है वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं दिख रहा है, तो हमें ब्लॉग पेज बनाना होगा। और वहाँ पर मैं इस्तेमाल करने वाला हूँ अपने इस ब्लॉग की template post dot H T M L, ठीक है। तो इस post dot H T M L को थोड़ा बहुत क्लीन करेंगे सबसे पहले तो, क्योंकि ये क्लीन बिल्कुल भी नहीं किया हुआ है मैंने अभी तक, ठीक है। अब ये highlight J S dot highlight all ये फंक्शन है, ये आ, मैं हटाऊंगा, हाईलाइट जे एस में यूज़ नहीं करूँगा, ठीक है। अभी के लिए मैं इसको कॉपी करूँगा, ठीक है, और इसको यहाँ पर पेस्ट करूँगा, और यहाँ पर सिंपली इसको नेक्स्ट जे एस कंप्लाइंट बनाने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पर प्री टैग के अंदर ये है, ये सारी एच टी एम एल लिखी हुई है इसके अंदर। अभी के लिए मैं सिंपली क्या करूँगा, इसके अंदर जो भी एच टी एम एल वगैरह लिखी हुई है उसको मैं हटाऊँगा यहाँ से, ठीक है, या एच वन ले लूँगा इसको, और इसके अंदर यहाँ पर इमेज है वो भी ले लूँगा। तो यहाँ पर सिंपली क्या करना होगा कि इस पूरे को मुझे कॉपी करना होगा, और मैंने यहाँ पर जो हेड में ये सारी की सारी सी एस एस लगानी है वो भी मुझे लगानी होगी। तो मैं सिंपली क्या करूँगा, ये जो हेड है इसको मैं लेकर जाऊँगा नेक्स्ट हेड के अंदर, ठीक है। अब इन कामों को करने के भी तरीके हैं, सही तरीके हैं, वो भी मैं आप लोगों को बताऊंगा, बट अभी के लिए हमें कुछ भी करके अपनी जो ये ब्लॉग के अंदर underscore slug dot J S है, ये वाली टेम्पलेट को फंक्शनल बनाना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक जे एस एक्स फ्रैगमेंट बनाऊँगा और इसके अंदर सब कुछ डालूंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कैपिटल एच लिखूँगा, नेक्स्ट हेड का इस्तेमाल करना चाहता हूँ इसलिए, और यहाँ पर भी कैपिटल एच लिखूँगा। यहाँ पर मैं लिखूँगा import head from next head, ठीक है, और ये कैपिटल एच होगा, ठीक है। और अभी देखते हैं कोई एरर तो नहीं आया, और हाँ यार एरर आ गया, H L J S is not defined, ठीक है, अब ये ठीक हो गया, बढ़िया। अब क्या करेंगे हम, हेड के बाद इसके नीचे का जो कंटेंट है उसको कॉपी करेंगे और पेस्ट करेंगे। तो ये जो बॉडी है जिसमें colon class is equal to ये ऐसे लिखा हुआ है, तो यहाँ पर बॉडी के अंदर ये जो लिखा हुआ था इसको मैंने ख़त्म किया। Div x data is equal to ये भी मैं ख़त्म करूँगा क्योंकि ये ज़रूर मुझे नेक्स्ट जे एस में एरर देगा। अब मैं यहाँ पर बॉडी के अंदर जो कुछ भी है वो मैं कॉपी कर लूँगा, ठीक है। तो मैं फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर लेता हूँ पहले, क्योंकि डॉक्यूमेंट फॉर्मेट करने से काफ़ी कुछ होगा। और यहाँ पर ये डिव एक्स्ट्रा लगा हुआ है, शायद इसमें टेम्पलेट में ही गलती है क्या, पता नहीं यार मुझे। मैं यहाँ पर आऊँगा और इस डिव को पेस्ट कर दूँगा एंड डेफिनेटली यहाँ पर एरर आएगा, मुझे पता था, ठीक है। अब ये एरर शुरू कहाँ से हो रहा है, यहाँ से हो रहा है शुरू। ये आ, ये जो कोड है प्री प्री पूरा टैग हटाऊंगा और यहाँ पर अभी देखता हूँ कि नो क्विक फिक्सेस अवेलेबल दिखा रहा है। यहाँ से एरर शुरू हो रहा है, ठीक है, यहाँ से एरर शुरू नहीं, यहाँ से हो रहा है। देखता हूँ यार, देखता हूँ, देखता हूँ, देखता हूँ क्या चल रहा है। Okay, I M G, I M G S R C is equal to this, ये चीज़ हटानी होगी यहाँ से, ठीक है। ये हटाया, यहाँ से ये हटाना होगा। अब जो टेम्पलेट है ना वो अपने हिसाब से बनी हुई है, ये कोई नेक्स्ट जे एस की टेम्पलेट नहीं है, आपको ऑनलाइन नेक्स्ट जे एस की टेम्पलेट भी मिल जाएंगी अगर आप लोग सर्च करोगे तो। तो ये मैं यहाँ पर अभी इसको फिक्स करने की कोशिश कर रहा हूँ और यहाँ पर कोई auto fixable quick fix fix all auto fixable problems नहीं आ रहा है। आ, क्या दिक्कत आ रही है, बस मैं देखने की कोशिश कर रहा हूँ। ये डिव, ये डिव, अच्छा अगर मैं इसको क्विक फिक्स करके wrap in J S X fragment कर दूँ तो फिर ठीक हो गया, ऐसा क्यों हुआ? ठीक है, अच्छी बात है, देखता हूँ अभी ये कैसा दिख रहा है। अनटर्मिनेटेड रेजेक्स लिटरल, दिक्कत तो आ रही है भाई इसमें। इसको मान लो मैं हटाऊँ, अब, अब आ गया। अब ये चीज़ जो है, ये चीज़ मुझे हटानी है, ये टेम्पलेट तो आ गई, ये चीज़ क्या है ये भी देख लेता हूँ। रिमूव, कंट्रोल सी। तो देखो थोड़ा बहुत जुगाड़ जुगाड़ खेलना पड़ेगा यार, ठीक है, थोड़ा बहुत जुगाड़ जुगाड़ तो खेलना ही पड़ेगा, समझ रहे हो। ये चीज़ हटाई मैंने, अब मुझे ये चीज़ हटानी है अबाउट सर्विसेज, ये जो ये फ़ोन के लिए है, इसको मैं इंस्पेक्ट करता हूँ। और ये जो चीज़ है ये रही, तो मैं ये क्लास से सर्च करूँगा इसको। अब आप में से कई लोग कहोगे कि यार इतनी मेहनत क्यों करो, यार मुझे मेहनत के बदले मिल भी तो रहा है। आप देखो मेहनत के बदले मुझे इतनी अच्छी टेम्पलेट मिल रही है, तो मेहनत क्यों ना करूँ, ठीक है। तो सेव किया मैंने, ये भी उड़ गया। क्या ये रिस्पॉन्सिव है, क्या ये रिस्पॉन्सिव है? वाओ यार, वाओ क्या लग रहा है। अब ये जो पोस्ट आ रहा है मज़ा लिख कर आ रहा है ना, इसको मैं नीचे से हटा देता हूँ, ठीक है। तो ये जो पोस्ट आ रहा है मज़ा जो कि मैंने यहाँ लिखा हुआ है, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ भी, ठीक है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। सेव किया मैंने और इसको रिलोड किया और हाँ अब सही है, अब बढ़िया है, अब मज़ा आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर फ्रंट एंड डिज़ाइन ये सब चीज़ें जो है पोस्ट के अंदर हैं। अब यहाँ पर जो है आप अगर ब्लॉग कोई भी खोलोगे तो आपको ये देखने को मिलेगा। अब ये कह रहा है H L J S is not defined, तो एच एल जे एस मुझे चाहिए भी नहीं। एच एल जे एस ये मैं हटाऊंगा, ये वाली स्क्रिप्ट। हाईलाइट जे एस भी हटाऊंगा, मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। अगर आपको चाहिए हो तो आप कर सकते हो, ये सारी चीज़ें अलग से कर सकते हो। अबाउट में गए, मान लो मैं अबाउट में यहाँ चला गया, ठीक है। अब मान लो मैं चला गया यहाँ पर, लेट से मैं इस ब्लॉग पोस्ट को पढ़ना चाहता हूँ, आ रहा है मज़ा वाले ब्लॉग पोस्ट को, तो मुझे सर्वर साइड प्रॉप्स से इसको फेच भी करना पड़ेगा, ठीक है। इसको सर्वर साइड प्रॉप्स में जाकर फेच करना पड़ेगा, तब जाके मैं इसको यूज़ कर पाऊँगा। तो मैं यहाँ पर सिंपली क्या करूँगा कि सर्वर साइड प्रॉप्स के अंदर जाऊँगा, नीचे जाऊँगा, get server side props function को इम्प्लीमेंट करूँगा, ठीक है। तो मैं export default get server side props लिखूँगा यहाँ पर, get server side props. Come on GitHub Copilot मुझे लिख कर दे दे भाई, प्लीज़ यार, प्लीज़ यार। हाँ ये ठीक है। ये क्या हुआ, अभी क्या दिक्कत आ रही है इसको? एक्सपोर्ट डिफ़ॉल्ट पोस्ट किया, export get server side props, ठीक है, डिफ़ॉल्ट नहीं होता है। Export get server side props, यार मैं इतनी टेंशन क्यों ले रहा हूँ, मैं सिर्फ यहाँ पर गेट सर्वर साइड प्रॉप्स लिखता हूँ और यहाँ पर इस तरह से इसको एक्सपोर्ट भी करना पड़ता है। Export const is equal to एक एरो फंक्शन, ठीक है ना। हाँ पता नहीं यार, इस डिफाइंड मल्टीपल टाइम्स, ये कैसा मजाक है यार, ये क्या चल रहा है। ये मैंने एक फंक्शन बनाया, ठीक है, सेव किया, अब क्या दिक्कत आ रही है इसको, previous definition of get server side props here. ये क्या हो रहा है यार, क्या ऊपर भी लाइन नंबर थ्री पे भी गेट सर्वर साइड प्रॉप्स है? आ, ओ ये क्या हुआ, ये भी अच्छा मजाक है। तभी मैं कह रहा हूँ कि ये एरर क्यों आ रहा है। अभी यहाँ पर ये चल जाना चाहिए, get post is not defined, okay. तो ये पता नहीं क्या क्या इसने रन कर दिया। तो मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ I D is equal to, मैं लिखूँगा slug is equal to context dot query, Slug is equal to context dot query और इस स्लग से मैं फेच करूँगा अपने आ, अपने ब्लॉग को, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिखूँगा const blog is equal to और यहाँ पर मैं करूँगा अवेट क्लाइंट डॉट फेच, ठीक है, और वो मैं लेकर आऊँगा सारी की सारी सिंटेक्स यहाँ से, ठीक है। तो मैं एक क्लाइंट बनाऊँगा, एक Sanity क्लाइंट बनाऊँगा, क्वेरी बनाऊँगा, फेच करूँगा और रिटर्न भी करूँगा, ठीक है। तो मैं कुछ इस तरह से इसको लेकर आऊँगा, जहाँ ब्लॉग लिखा हुआ है वहाँ ब्लॉग्स, जहाँ ब्लॉग्स लिखा हुआ है वहाँ ब्लॉग कर दूँगा, ठीक है। तो ब्लॉग इज इक्वल टू ये type is equal to is equal to blog and slug equals to slug dot current equals to dollar slug. क्या यही क्वेरी है? मुझे नहीं पता, सच बताऊँ तो, ठीक है। देखता हुए चलेगी कि नहीं चलेगी, ठीक है। रिटर्न मैं यहाँ पर कंसोल लॉग करूँगा सिर्फ, ठीक है, और यहाँ पर भी मैं ब्लॉग लिखूँगा, ठीक है। और मैं यहाँ पर अपने टर्मिनल को देखूँगा और यहाँ पर इसको रिलोड करूँगा। Create client is undefined, okay no problems, define कर देंगे। मैं ऊपर आऊँगा और यहाँ पर मैं क्रिएट क्लाइंट को भी डिफाइन करूँगा, ठीक है। तो ऊपर आकर क्रिएट क्लाइंट कॉपी किया और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। और पेस्ट करने के बाद अब मैं इसको रिलोड करूँगा तो dollar slug referenced but not provided, शायद ये ऐसे नहीं कर सकता मैं। Query is equal to this, slug is equal to context dot query, slug dot current equals to equals to, और हम यहाँ पर क्या करेंगे, डॉलर स्लग नहीं लिखेंगे, हम यहाँ पर लिखेंगे लेट अस से मैं सिंगल कोट के अंदर लिखता हूँ स्लग, ठीक है, या डॉलर स्लग कुछ इस तरह से लिखता हूँ। यार गिटहब कोपायलट हट जा यार, आ, मुझे कन्फ्यूजन हो रहा है एक्चुअली गिटहब कोपायलट की वजह से। रिलोड करता हूँ इसको, देखता हूँ कि यहाँ पर प्रिंट हुआ नल लिख कर आ रहा है यार, ठीक है। तो ग्रॉक चीट शीट पर जाएंगे यार, अगर हम लोग ग्रॉक चीट शीट में देखें तो आप लोग को यहाँ पर दिखेगा slug dot current equals to some slug, इन्होंने यहाँ दिखाया हुआ है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर एंड एंड करके slug dot current equals to ये लिखूँ तो ये चलना चाहिए। मैं just console dot log slug लिखकर यहाँ पर चेक करना चाहता हूँ कि मेरा स्लग भी कैप्चर किया जा रहा है कि नहीं। मैंने इसको रिलोड किया, अब आ रहा है मज़ा, ठीक है, बढ़िया, स्लग तो आ रहा है। Type is blog and slug dot current is this. ये क्वेरी चल क्यों नहीं रही है भाई, क्या दिक्कत आ रही है? ये मुझे नल क्यों दिखा रहा है? Sanity खुल जा, थ्री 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 थ्री, ठीक है। खोल रहा हूँ Sanity स्टूडियो और देख रहा हूँ क्या चल रहा है। अब आ रहा है मज़ा वाला, मुझे नहीं दिख रहा है ब्लॉग, ऐसा क्यों, ऐसा क्यों? यहाँ पर मैंने स्लग से फेच किया तो क्यों नहीं आ रहा है? मैं विजन में जाकर इस क्वेरी को रन करके देखता हूँ और देखता हूँ कि ये चल रही है कि नहीं, ठीक है। इक्वल्स टू इक्वल्स टू मैं लिखूँगा यहाँ पर, अब आ रहा है मज़ा, ठीक है। Type equals to equals to blog and इसको थोड़ा सा मैं ऐसे कर लूँगा, and slug dot current equals to equals to, अब आ रहा है मज़ा।
स्पेलिंग्स ठीक है ना। इसको मैं फेच करूं अगर तो यहाँ पर रिजल्ट आ रहा है फॉल्स, रिजल्ट फॉल्स। ऐसा क्यों, रिजल्ट फॉल्स क्यों आ रहा है? अब आ रहा है मज़ा। Slug dot current equals to equals to, मैं यहीं से कॉपी करता हूँ यार। तो यार फाइनली ये एक्सप्रेशन मैंने बनाया और ये बिल्कुल सही सही चला। मैंने बेसिकली क्या किया, मैंने कहा underscore type equals to blog and slug dot current equals to equals to this, और यार ये चल गया था। तो मैं अभी यहाँ पर आप लोग को इसको रिलोड करके दिखाऊँ और उसके बाद यहाँ पर दिखाऊँ तो देखो ये आ रहा है, ठीक है। और मुझे चाहिए सिर्फ एक, ठीक है, तो मैं इसको इस तरह से लिख दूँगा और अब मैं रिलोड करूँगा यहाँ पर तो सिर्फ एक आना चाहिए, और हाँ एक आ भी रहा है, ठीक है। और ये मेरा ब्लॉग है और मैं इस ब्लॉग को ऊपर भेज दूँगा। तो मैंने ये कंसोल डॉट लॉग हटाया, ये वाली क्वेरी चली थी तो आप इसको नोट कर सकते हो। अब मुझे सिंपली क्या करना है कि ये जो ब्लॉग है मेरा, इसको मुझे ऊपर पॉपुलेट करना है। और मैंने आप लोग को बताया था कि किस तरह से पॉपुलेट करते हैं कंटेंट को, ठीक है। तो ये चीज़ तो आप लोग को मालूम ही थी, तो उसके लिए हम वही कोड यूज़ करने वाले हैं। मैंने index dot J S I guess ये वाला कोड हटाया था, बट मैंने ये कमेंट आउट करके इसलिए रखा था ताकि आप लोग ईजिली इसको यूज़ कर पाओ, ठीक है। तो मैं इस कोड को दोबारा से लेकर आऊँगा, पोर्टेबल टेक्स्ट वाले कोड को, और इसे कॉपी करूँगा, ठीक है। और यहाँ पर ब्लॉग डॉट टाइटल लिखूँगा। सबसे पहले तो यहाँ पर ब्लॉग को लेकर आऊँगा, ठीक है। फिर जहाँ पर टाइटल है वहाँ पर ब्लॉग डॉट टाइटल लिखूँगा, ठीक है। यहाँ पर मैं एक तो टाइटल टैग में लिख देता हूँ, यहाँ पर मैं ब्लॉग डॉट टाइटल, फिर यहाँ कंटेंट में भी आप लिख देना, बाकी सब जगह अपडेट कर लेना। मैं ज़्यादा फ्रंट एंड पर टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता। यहाँ पर मैं सिंपली ये चाहता हूँ कि आप लोग इस ब्लॉग को Sanity पॉइंट ऑफ व्यू से पूरा क्लियरली बना पाओ, ठीक है। जो Sanity वाला पर्सपेक्टिव है, Sanity वाला पार्ट है, वो एकदम क्लियर है, ठीक है। तो ब्लॉग डॉट टाइटल मैंने किया एंड फाइनली यहाँ पर जो लॉरेम इप्सम लिखा हुआ है, एच टू लॉरेम इप्सम, ये कहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ लिखा हुआ है एच टू, यहाँ से मैं पूरा कंटेंट डालूंगा, ठीक है। तो ये जो, ये जो डिव है ये वाला, ठीक है, इसके अंदर मैं जो है पूरा कंटेंट डालने वाला हूँ। तो मैं इसके अंदर जो जो चीज़ें हैं ना वो सब मिटा रहा हूँ एक एक करके, आप देखते जाओ क्या कर रहा हूँ मैं, सब मिटा दूंगा, छोड़ूंगा नहीं कुछ भी। देख रहे हो गाइस आप लोग, मैंने कुछ नहीं छोड़ा। 179 से 198 तक, 179 से 198 तक सब कुछ मिटाना है, ठीक है। आ, ये भी मिटा दिया। And finally front end back end, एक मिनट यार, कुछ मैंने गड़बड़ तो नहीं मार दी कहीं, एरर तो नहीं आ रहा है, नहीं आ रहा है, ठीक है, सही है। तो ये लॉरम इप्सम जो लिखा हुआ है ये एच टू के अंदर, इसको भी मिटाओ और यहाँ पर लिखो, यहाँ पर ले आओ पोर्टेबल टेक्स्ट, ठीक है। इसको करेंगे अनकमेंट और इसको भी अनकमेंट, ठीक है। और यहाँ पर ब्लॉग ज़ीरो डॉट कंटेंट को करेंगे ब्लॉग डॉट कंटेंट, ठीक है। बाकी सब कुछ ठीक है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है अपने को, ठीक है। कलर इसका एच वन का ऑब्वियसली रेड नहीं करेंगे, लेकिन अभी देखते हैं क्या चल रहा है यहाँ पर। एरर आया, portable text is not defined, कोई बात नहीं, पोर्टेबल टेक्स्ट ऊपर से लेकर आएंगे। अम, एकदम टॉप से इंपोर्ट पोर्टेबल टेक्स्ट यहाँ से कट करूँगा, यहाँ से एकदम कट करूँगा मैं और कट करके ऊपर लेकर जाऊँगा, यहाँ पर पेस्ट करूँगा, ठीक है। सेव किया मैंने, रिलोड करूँगा एंड फाइनली जब मैं रिलोड करूँगा ये कह रहा है blocks is not defined, blocks is not defined, block dot content है, ब्लॉक्स नहीं है। अब सही हो जाना चाहिए इसको। रिलोड किया, अब आ रहा है मज़ा, तो आ गया, मज़ा आ रहा है, बढ़िया यार। अब यहाँ पर एक चीज़ करेंगे जो अब, अब मज़ा आ रहा है था, इसके अंदर थोड़ा सा मैं अंडरलाइन करके कंटेंट डालूंगा और पब्लिश करूँगा और फाइनली यहाँ पर रिलोड करके आप लोग को दिखाऊंगा। और आप लोग देखो यहाँ पर अंडरलाइन कंटेंट आ रहा है, यानी कि अभी जो हमारा कंटेंट आ रहा है ये हमारा सर्वर से आ रहा है और ये पार्स हो रहा है, पोर्टेबल टेक्स्ट पार्स हो रहा है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, ठीक है। ये फ़ोन में कैसी दिख रही है देखते हैं, फ़ोन में भी बहुत बढ़िया दिख रही है यार, मज़ा आ रहा है, मज़ा आ रहा है यार, अब मज़ा आ रहा है यार काम करने में, ठीक है। सो आई होप कि आप लोग को मज़ा आया, ठीक है। और इसकी जो फ्रंट एंड यूआई में थोड़े मोटे फिक्सेस हैं वो सब आप लोग कर लेना, ठीक है। मुझे नहीं लगता कि वो बहुत बड़ी चीज़ है, आप लोग उसको कर ही सकते हो, ठीक है। और उसी के साथ साथ आप लोग को बताना चाहूँगा Sanity का जो बूस्टेड प्लान है यार उसको ज़रूर चेकआउट आप लोग कर लेना, क्योंकि अगर आप लोग चेकआउट उसको नहीं करोगे तो आपको बूस्टेड प्लान नहीं मिल पाएगा और मैं ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहता हूँ। सो बूस्टेड प्लान Sanity का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, चेकआउट कर लेना और इस Playlist को बुकमार्क ज़रूर कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys, thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.